हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक मज़ेदार रेसिपी। बनाने में जितनी आसान है, खाने में ये उतनी ही चटपटी है। अगर लंबे सफ़र पर ले जाना हो और कुछ चटपटा ले जाना हो तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में चलाएंगे हम एक कप पानी और जब पानी में उबाल आने लगे तो हम स्वाद अनुसार नमक इसमें ऐड कर देंगे। नमक पानी में अच्छे से घुल गया है। अब ऐड कर देते हैं आधा कप सूजी। एक कप पानी था तो आधा कप सूजी डाल रहे हैं। अगर आप एक गिलास पानी ले रहे हैं तो आधा गिलास सूजी डालिए। मेजरमेंट का आप ध्यान रखिए, मतलब पानी जितना है उसका आधा सूजी है। तो बस पानी सूजी को अच्छे से हम यहाँ पर गाढ़ा कर लेंगे। मतलब ये है कि जो उसका पानी है वो अच्छे से सोख हो जाए उसके अंदर। तो ये देखिए अच्छे से सोख हो गया है। इस स्टेज पर आकर हम एक चम्मच इसमें चावल का आटा ऐड कर रहे हैं अच्छी बाइंडिंग के लिए। सूजी क्योंकि फटी फटी रहती है ना, तो चावल का आटा डालने से इसमें अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। तो दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम हमने कर दी है यहाँ पर बंद और ये देखिए अच्छे से ये मिक्सचर बनकर हमारा रेडी है। तो इसको अब हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक आटा लगाने वाले बर्तन में। कोई भी चौड़े मुँह का बर्तन हो, आप परात भी ले सकते हैं, थाली भी ले सकते हैं, जिसमें हम इस आटे को अच्छे से मथ पाएँ। तो उससे पहले हम इसमें ऐड कर रहे हैं यहाँ पर डेढ़ चम्मच पाव भाजी मसाला। आप सांभर मसाला भी ले सकते हैं यहाँ पर, या फिर किचन किंग मसाला भी ले सकते हैं। एक चम्मच हम डाल रहे हैं यहाँ पर कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। साथ में डाल रहे हैं तीखे के लिए यहाँ पर कुटी हुई मिर्च। आप ये अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हल्के हल्के टिंट के लिए डाला है हमने एक टुकड़ा अदरक का कद्दूकस करके। और साथ में डाल रहे हैं एक प्याज मीडियम साइज़ की कट कर कर। प्याज और लहसुन आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते। तो दो कलियां मैंने यहाँ लहसुन की ली है, इनको मैंने यहाँ पर साथ के साथ ग्रेट कर कर डाला है, जिससे हमारी जो नाश्ता है उसमें बहुत अच्छी खुशबू आएगी। साथ में लिया है यहाँ पर बॉयल्ड आलू, एक आलू कद्दूकस करा है, स्वाद अनुसार नमक डाला है, साथ में डाला खूब सारा हरा धनिया की पत्ती बारीक कट कर कर। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स दे देंगे, क्योंकि आलू में अच्छा खासा मॉइस्चर होता है, तो आपको यहाँ पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उसी मॉइस्चर में जो ये हमारा आटा है ये लगकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए कितने अच्छे से लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो यहाँ पर हल्का सा तेल का हाथ भी लगा सकते हैं, यानी कि हल्का सा हाथ पर थोड़ा सा तेल लेकर भी आप इस सारे आटे को एक जगह इकट्ठा कर सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी बाइंडिंग आई है। तो चलिए आटा लगकर हमारा यहाँ पर हो गया है रेडी। बहुत चटपटा आटा लगा है, ये देखिए। अब क्या करना है, अब लेंगे चकला, चकले पे हल्का सा तेल लगा लेंगे।
आप तेल नहीं लगाना चाहते तो आप हल्का सा आटा बुरक लीजिए और बस एक इसमें से पेड़ा लेंगे, थोड़ा मोटा पेड़ा लेना है और हमें एक मोटी सी रोटी बेलनी है। ज़्यादा बारीक बिल्कुल नहीं करनी है, थोड़ी मोटी ही बेलनी है। तो चलिए हमने एक रोटी बेल ली। अब लेंगे एक कटोरी। कटोरी से इसमें एक साइज़ की हम बीच में से पूरी निकाल लेंगे। आप चाहें तो ये रोटी थोड़ी बड़ी बेल कर उसमें से एक साथ ही दो या तीन पूरी भी निकाल सकते हैं। तो पहले वाले रोटी में से मैंने एक निकाली थी, इसमें से दो निकाली है। आप अपनी सुविधा अनुसार ये काम कर सकते हैं। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर हमने चढ़ा दिया है तेल। तेल अच्छा खासा पहले हम गरम कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक आटे की गोली डाल कर देख लिया था, चेक कर लिया था और उसके बाद इसमें पूरी ऐड कर दी है। और डालते ही देखिए पूरी कितने अच्छे से सिक कर ऊपर आ रही है। तो बस अब इसे यहाँ पर हम एक पलटी दे देंगे, यानी कि नीचे से हमारा अच्छे से कलर आ गया है, दूसरी साइड से भी कलर आ गया। और ये देखिए मसाले वाली पूरी हमारी बनकर तैयार है। मैं आपको यहाँ पर एक पूरी और डालकर दिखा देती हूँ। बहुत चटपटी पूरी बनती है और बहुत सोगी और सॉफ्ट रहती है। और सबसे बड़ी खासियत है कि इस पूरी में बिल्कुल भी तेल नहीं होता, बिल्कुल सूखी सूखी बनती है। आप जैसे कि देख पा रहे होंगे बिल्कुल भी इस पूरी में तेल नहीं है। तो अगर आप तेल अवॉइड करते हैं तो आप एक बार इस चटपटी मसालेदार पूरी को ज़रूर से बनाइएगा, सच में आपको मज़ा आ जाएगा। आप इस पूरी को चटनी, सॉस, चाय के साथ या फिर किसी सब्जी के साथ या कुछ भी ना होता आप इसे रूखी भी खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.